दीर्घ अवधि स्मृति या लॉन्ग टर्म मेमोरी की हम बात करते हैं तो इसके विभिन्न प्रकार होते हैं। सबसे पहला प्रकार है डिक्लेरेटिव और Procedural. ये डिक्लेरेटिव को हम वापस विभाजित कर सकते हैं एपिसोडिक और सिमेंटिक में। ये क्लासिफिकेशन तुवलिंग ने दिया था, तुलविंग ने दिया था। तो सबसे पहले तो डिक्लेरेटिव मेमोरी क्या होता है, मैं सीधे सीधे फैक्ट इंफॉर्मेशन आपको बता रही हूँ कि मेरा नाम ये है, जन्म इस दिन हुआ है, ये भारत आज़ाद इस दिन हुआ है, भारत का नेशनल फ्लावर ये है, नेशनल ट्री ये है। तो ये क्या है, डिक्लेरेटिव, जो सिर्फ फैक्ट्स और फिगर्स पे बेस्ड इंफॉर्मेशन है। Procedural क्या होता है, मैं साइकिल चला सकती हूँ, साइकिल कैसे चलती है, गिटार कैसे बजता है, तो ये प्रोसीजर, प्रोसीजर है जिसमें आप किसी चीज़ का प्रोसेस समझाते हैं। अब जो डिक्लेरेटिव मेमोरी होती है, जैसा कि हमने कहा, वो वापस दो तरीके से हो सकती है। एक होती है एपिसोडिक, मतलब मान लीजिए कि आपको सारी चीज़ें याद नहीं है, पर वो एक एपिसोड आपके दिमाग में इम्पॉर्टेंट है किसी वजह से। मान लीजिए आप अपनी कक्षा में पहली बार प्रथम आए हैं, तो वो जो फीलिंग्स है, वो जो इमोशंस हैं आपके अंदर, वो आपकी लाइफ टाइम आपके साथ हैं। वो आपके लिए भूलना मुश्किल है, वो आपके इमोशंस से जुड़े हुए हैं, आपके पर्सनल एक्सपीरियंसेस से जुड़े हुए हैं और वो आपकी लाइफ के एक बायोग्राफी का हिस्सा है। तो वो एपिसोडिक मेमोरी हो गया। दूसरी तरफ होता है सिमेंटिक मेमोरी। सिमेंटिक मेमोरी का मतलब ये है कि जिस चीज़ में आप जनरल अवेयरनेस को जोड़ना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए कि मैंने बोला दो प्लस दो अगर मैं करूँगी तो चार है, और फिर मैंने पूछा दो प्लस छः तो आप बोलेंगे आठ है। तो ये कैसे हुआ? ये ऐसे हुआ कि आपने उसको सिमेंटिक, आपको जोड़ का कॉन्सेप्ट पता है, आपको एडिशन का कॉन्सेप्ट पता है। क्योंकि आपको जोड़ या एडिशन का कॉन्सेप्ट पता है, वो आपकी सिमेंटिक मेमोरी का हिस्सा है और आप उसको जल्दी से नहीं भूल पाएंगे। अब हम बात करते हैं कुछ और विभिन्न प्रकार की लॉन्ग टर्म मेमोरीज की, जैसे हम बोलते हैं फ्लैश बल्ब मेमोरी। कुछ एक घटना आपके जीवन में ऐसी हुई है जो आपको बहुत माइन्यूट रूप से उसकी एक एक चीज़ याद है। मान लीजिए कि पूरे जीवन काल में आपका बर्थडे सेलिब्रेशन सिर्फ एक ही बार हुआ था काफ़ी धूमधाम से, और उसमें एक एक चीज़ जो की गई थी वो आपको बहुत अच्छे से याद है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका फ्लैश बल्ब मेमोरी, मतलब आपको उस चीज़ की बहुत बारीकियां ध्यान है और वो एक मेंटल इमेज की तरह आपके दिमाग में छाप छोड़ दी है। फिर होता है ऑटोबायोग्राफिकल मेमोरीज, जिसमें आप अपनी पर्सनल लाइफ के एक्सपीरियंसेस को लेते हैं। पर इसी में एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होती है जिसको हम बोलते हैं चाइल्डहुड एमनीजिया। मतलब जब बच्चा चार से पाँच साल तक का होता है, उससे पहले का उसके साथ क्या हुआ है, उसने क्या किया है, उसे कुछ याद नहीं होता, तो वो होता है चाइल्डहुड एमनीजिया। पर जैसे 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 यूथ का समय आता है, युवा अवस्था का समय आता है, उसको अपनी लाइफ एक्सपीरियंसेस ज़्यादा याद रहते हैं और ओल्ड एज तक जाते जाते सिर्फ रीसेंट घटनाएं उनके दिमाग में रहती हैं, बाकी घटनाएं वो धीरे धीरे भूलने लगते हैं। तो ये हो गया आपका ऑटोबायोग्राफिकल मेमोरी।
अगला है आपका इम्प्लिसिट मेमोरी। इम्प्लिसिट मेमोरी का मतलब ये है कि आपने सोचा नहीं है, वो अपने आप आ गया। मान लीजिए कि आपने बचपन में साइकिल चलाई है, अब आपको वापस साइकिल दे दी जाती है चलाने के लिए, तो आप ये नहीं सोचेंगे ये पेडल होता है, ये हैंडल होता है, इसको ऐसे पकड़ा जाता है, आप अपने आप उसको पकड़ के चलाने की कोशिश करेंगे। तो वो क्या है, वो इम्प्लिसिट मेमोरी है। आप उस चीज़ पे सोचने के लिए जोर नहीं लगा रहे हैं, आप कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं कर रहे हैं, वो धीरे धीरे अपने आप आपके सबकॉन्शियस लेवल से निकल के आ रही है। तो जब भी हम लॉन्ग टर्म मेमोरी या दीर्घ अवधि स्मृति की हम बात करते हैं तो उसमें हम ये देखते हैं कि कॉन्सेप्ट कैसे बनता है, उसको कैटेगराइज कैसे करते हैं, उसका एक स्कीमा कैसे बनता है। ये सब चीज़ें लॉन्ग टर्म मेमोरी का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है।